हेलो फ्रेंड, नमस्ते, welcome back to ready with Rekha. जैसे कि आपको अब इस क्लिप में देखने को मिल ही रहा है कि ये कुछ फ़ोटोज़ हैं और फ़ोटोज़ के ज़रिए मैं आपसे बात करना चाह रही थी। पता नहीं, मुझे समझ नहीं आता कि कुछ लोग इतनी आसानी से किसी के बारे में कुछ कैसे कह देते हैं। हाँ, ये तो सच है कि अभी पिछले दिनों, महीने, डेढ़ महीने से मेरी लाइफ में बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे रहा है। आप लोगों को भी पता है, मेरी सर्जरी हुई, बहुत सारी चीज़ें रही हैं जो आप लोगों को नहीं भी पता है, कुछ लोगों को पर्सनली पता है। तो वो लोग जो है इस तरह के कमेंट कर रहे हैं, आपस में बातें कर रहे हैं कि देखो जो है रेखा किस तरह की वीडियो डाल देती है, स्टेटस देख लो इसका, कि इसको क्यों लगता है कि कोई प्रॉब्लम है या क्या है क्या नहीं है। तो मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा, उनको पर्सनली सब कुछ पता है मेरा, फिर भी वो इस तरह की बातें करते हैं। उनको क्या चाहिए कि मैं हर समय रोती रहूँ, परेशान रहूँ, ये दिखाऊँ कि मैं बहुत दुखी हूँ, बहुत दुखी हूँ। ऐसा करने से क्या लगता है कुछ होने वाला है? ऐसा करने से कुछ होने वाला नहीं है। हाँ, लेकिन इस समय जैसे कि सभी जानते हैं लॉकडाउन हो गया, सभी के काम नहीं है, और मेरी मेरे साथ तो ये लॉकडाउन पिछले तीन तीन चार महीने से चल रहा था कि जब से मैं परेशान थी मेरी सर्जरी को लेकर, मेरे साथ तो ये बहुत दिनों से चल रहा था। लेकिन जो मेरा एक जो सहारा था वो ये वीडियोस हैं और बस एक तरह से फ़ोन ही जो था सहारा था, क्योंकि इसी को सारा दिन देखते रहना, इसी को चलाते रहना, कुछ ना कुछ सीखने को मिल रहा था फ़ोन के ज़रिए। यूट्यूब के बारे में मैं बहुत सारी चीज़ें सीख रही थी, बहुत सारी अपने काम की चीज़ें भी सीख रही थी, यही सब कर रही थी। फ़ोन के ज़रिए अपने आप को समझा रही थी कि मैं भी अब ठीक हो रही हूँ, ठीक हो जाऊँगी, चलने फिरने लग जाऊँगी, पहले जैसी ज़िंदगी हो जाएगी। तो अब जैसे जैसे मैं रिकवर हो रही हूँ, वैसे वैसे मैं दोबारा से पहले वाली रेखा बनने की कोशिश कर रही हूँ। ये मेरी कुछ पुरानी फ़ोटोज़ हैं जिनमें मैं अपने आप को देख रही हूँ कि मैं, मेरे चेहरे की चमक ही बता रही है कि मैं कितनी खुश हूँ, कितना अच्छा लग रहा है मुझे मेरी लाइफ। मतलब मुझे यकीन नहीं हो रहा कि ये मेरी फ़ोटोज़ है, मैंने ऐसी हरकतें की हैं। और वाकई में मेरा नाम जो है रेखा आर, आर का मतलब ही होता है मनमौजी। आ, नाम में वैसे लिमिट होती है और मनमौजी मैं हूँ, लेकिन एक लिमिट के साथ मैं अपने सारे कार्य करती हूँ, सारे काम को जानती हूँ किस हिसाब से करना है, किस लिमिट में करना है। और जो लोग भी मेरे आसपास के हैं वो जानते हैं कि मैं बिना वजह कोई फालतू बात नहीं कहती हूँ, बिना वजह कोई फालतू काम नहीं करती हूँ। इवन अगर कोई भी गॉसिप है, कुछ भी है, तो मैं यही कहती हूँ कि इग्नोर करो, इग्नोर करो, क्योंकि जब बात की कोई इम्पोर्टेंस ही नहीं है तो उसको इतना ज़्यादा भारी क्यों लेना, लाइटली लो, ख़त्म करो। फिर भी इतना होने के बाद भी अगर कोई चीज़ बार बार आपको सुनने को मिल रही है ना, तो थोड़ा दुख होता है। बात यूट्यूब की नहीं है, बात उन लोगों की है जो मेरी वीडियोस देखकर, मेरे स्टेटस देखकर ये सोच रहे हैं कि मेरी ज़िंदगी तो फाइनली बिल्कुल पटरी पर आ गई है। पटरी पर नहीं आई है, मैं पटरी पर लाने की कोशिश कर रही हूँ फ्रेंड्स, और आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। और लास्ट में मेरी पूरी फैमिली के साथ मैं आपसे यही कहूँगी कि प्लीज़ सपोर्ट करिए।